स्वागत गल्नाते गीत विच आप सब दा स्वागत जो देश दुनिया द विच बैठके एस्विले डीडी पंजाबी ते गल्नाते गीत देखन चारे ने मेहाचारंग जित जोगी दर्श को आज दा दिन साड़े ले एक खास दिन है क्योंकि आज जैसी कौमी एकतादिव से मना रहे हैं सरदार भलब भाई पटेल लोग पुर्श के जिना दी जिन्दगी दा एक एक दिन साड़े दीश दी कौमी एकतादिव लगा हुए उन्हादे जनम दिन नो लेके पूर दे बारे इस दी जरूरत दे बारे बहुत सरी गल्ला बाता अज जैसी आपने इस प्रोग्रम गल्लांते गीत वीच करांगे और एना सारे गल्लां दे उपर सारे पक्खा दे उपर जानकरी दे ले चानना पॉंट दे बास दे साड़ेनल ऐस वेले गल्लांते गीत वीच गल कर दे कौमी एकटा देवस थी अजह सी कौमी एक ता दिवस थी मना रहे हैं इस दा मनाउंडा सानु क्यों उपरा ला करना पिया प्यों जरूर्ब्स महिसूस होई कोमी एकटा देवस दी सो चौजात हूँ स्टाट वह शूरू है और एदा एक बहुत बड़ा परपस है प quotation rain दसे है जा सकता है who lives if India dies who dies if India lives अगर قوم है हिंदोस्तान है ते लोग जिन्दे रहनगे अगर قوم है नहीं है ते हिंदोस्तानी किस तरह जिन्दे रहनगे ये जडी कौमी एकता दी गल है ये कोई नवी गल नहीं है ये सब्सक्राइब प्रचीन ताल में गरंथां तो सानू इन नजर आजानदा है कि कौमी एकता दी जरूरत है कौमी एकता और अखंड़ता जिदे परतीक सी सरदार पटेल विश्नु पुरान दे वेच एक शलोक है जिड़ा एस एकता नू दिरिश्टांदा है उत्रम यत्समुद्रस जिस दा संखेप दे वेच ए मतलब है कि समुद्र दे उत्र दे वेच और हिमाले दे दक्षन दे वेच जिड़ा परदेश है ओ पारत है और उदे जिड़े लोक है ओ पारती के लान दे है सो कौमी एकता दिवस दा मनाना ये एक छोटी गल नहीं है बहुत वड़ी गल है वैसे ते हैसी एकता दे सिधानतनों समझ दे हैं क्योंकि साड़े फलसफे दा एक हिस्सा है एको ब्रहम द्युतियो नास्ती सर्वम खल्विदम ब्रहम साड़े पुराने शास्त्र उपनिशद इस दी गल कर दे है क्योंकि कौम उदों ही बंदी है कौम दा मतलब सिर्फ एक टेरिटरी नहीं है एक परदेश नहीं है कौम दा मतलब सिर्फ एक जमीन दा टुकड़ा नहीं है एक Geographical expression नहीं है,कोम अधोओ बंदी है जोदोओदे चिरे लोग जाग्र work हो जन्दे है कि असी एक राश्ड दे, एक देश दे, YEक कौम दे, वासी हां, एट देश साड़ा है, इद। तरक्य देवेज साड़ी तरक्य है और अगर इद तरक्य नहीन हम दी थे असी सारे पिछड़ जाओंगे सरदार वल्लब भाई पटेल दे नाम देनाल इजोड़े अगया और उना दी जड़ी जनम तरीक है उसनों इस सेलिबरेट करदा होया कमेमोरेट करदा होया इस दिन जड़ा है इस बहुत अच्छे तरीके देनाल मनाया जा रहा है जी क्योंकि पारद दे पारदा गुजराद दे विच खास्त वारते जड़ा एरपोर्ट है कई म्यूजियम्स कई कॉलेजिस कई हस्पिताल एक ऐसे व्यक्ति दे नामते है जिसनों लोग पुरुष किया जानदा है जिसनों सरदार किया जानदा है और जिसने पारदी एकता और अखंडता देली अ अपना सारा जीवन जड़ा है और नियुचावर कर देता है जी एक बहुत ही पापूरत जो सानु कौमी एकता दिवस्ता जो महत्तव है इस दी जरूरत है इस दे पहलू ने इस दे पक ने चाहे उतार में गरंथा दे विच्चों होए ते चाहे फे ओ बिदबाना दे जीवन जागता है जेकर साड़ा देश जीवन जागता है असी ताहीं जीवन दे रमांगे ते जेकर असी जीवन दे यां देश नहीं होवेगा ता फिर साड़ी भी कोई बुकत नहीं साड़ी भी कोई पच्छान नहीं साड़ी भी कोई होंद नहीं सो निज वास्ते जीना न शुरू करी ये देश देवास्ते, कौमी एकथा देवास्ते असी जीना शुरू करी ये जिवे के सरदार बल्लबाई पटेल होना दा समुचा जीवद रहा है। ते कपूर सब जेकरसी उनने दे मुडले जीवन दे उपर एक निकी जी चात मार ये सरदार भल्लबाई पटेल होना दा मुडला जीवन जड़ा उके हो जासी? देखो जड़े लोग इतिहास बनां दे हैं वो आम तो औरते दिख़ा जाना कि छोटी हैं चोटी हैं जगते पैदा होते हैं जी ज़रूरी नहीं कि इतिहास बनां दे लितनु मेट्रोपलिटन सिटी दे विज़ पैदा होना ज़रूरी है एक बहुत अमीर कराने दे विज़ समाजबगे कि उना दा उना दे जिडिए फादर से गे, पिता जी से गे, ओ किसे टाइम दे उत्ते महराणी लक्षमी भाई दी फाज दा हिस्सा रहे है, जी और ओ सारी सारे संसकार उना दे बिच से गे, कारदे हलात इस तरहा दे से गे कि matriculation दा exam matriculation दी पढ़ाई जदों सर्दार वलब भाई ने पटेल ने कीती है ति ओ सो ले होना दी उमर शायद 21-22 साल हो चुकी सेगी दूसी अंदादा लाओ लोगे समझ दे सेगे की एदा कुई पड़ा इच इंटरस्ट नहीं है लोगे समझ दे सेगे की ये जिन्दिकीश कुछ कर नी सकदा ए रुटीन खेती बड़ी दा ही कम करेगा लेकिन निकलिया कुछ और कुछ और कुछ प्रदार पटेल दे अंदर एक शम्ता से की कुछ चांदे सी. पहले ओ प्लीडर है और ओ दे बाद ओ पैसा पूसा कठा करके कि जो शायद ओ चौती साल दे से गए तो ब्रिटन चले गए और मिडल टेंपल लंडन दे विच उनने जड़ा च्छती महिने दा कोर्स है ओ ती महिने दे विच कर देता और उसे टॉप किते है उस त तो ही ओ गरीब लोग लाचार लोग असहाय लोग उनना दा त्यान रखन दे विच उनना दी सेवा सुशुर्शा करन दे विच बहुत विश्वास कर दे सी क्योंकि मैंनों याद आ रहे है कि जो दो उत्थे ब्यूबानिक प्लेग फैली है या एक टाइम ते जो फलडड आ यह है ते उस वेले उनने अपनी प्रवार ना कर दे हुए एक वरी ते रादर ओवी प्लेग दा शिकार हो गय से कि फिर उनने प्रवार अपने नों एक दूसरी जगाते पही देता और क्या जानदा है कि मंदर दे विच रह कि उनने अपना कुछ समा बतीत किता ताकि उदी इंफेक्शन जड़ी है उप्रवार दे लोका नो या समाई दे विच उनना फैले जी जो उनना दा इड़ा मुडला जीवन है एक ते उनना दी कॉलिटी है कि उनना दी किसे ने मदद नहीं किती जो दो उपड़ाई कर दे सेगे तो किताबाँ बारो करके किताबाँ लोका नहीं है लेके उपड़ दे सेगे और जो वी उपड़े सेगे उनना अपना जड़ा मंतव है अपना गोल जड़ा है उनना साफ नजर अंदा सेगा और गोल ऐसी देश दी रक्षा करनी देश दी सुरक्षा करनी देश दी एकता और अखंडता जिदी ओ मूर्थ सन अगर एक सतार वलब भाई पटेल है गया है जी और मैं एक कह सकता और राधर टाइम्स लंडन ने इस गल नो लिखे सेगा जी की जिस तरह इटली दे एकी करन दे विच कैबूर मेजनी और गैरेबालडी दा योगदान है विशेश और जर्मनी दे विच जर्मनी दी जड़ी स्टेट्स मुडेना लगा टसकनी साडी दी हैं इस सारी हैं स्टेट्स अलग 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 सी हैं जी और इननों एक कहबूर मेजनी गैरेबालडी ने अपने अपने तरीके अनल कीता बेशक कहबूर ते एक अंदा हुंदा से का कि I cannot write a sonnet but I can make Italy कि मैं एक कविता दी रचना दे नहीं कर स लगदा हैं एक अलग जड़ी है ए सरदारवल भाई पटेलते भी लगू हुंदी है क्योंकि उनना दे एक संसमरंदे विच उनने बड़े साफ लफजांदे विच किया कि मैं बहुत बड़ा कोई लिखारी नहीं है मैं कोई बहुत बड़ी एहो जी छलांग जड़ी है एजड़ की जड़ों आई जदों उनना दे वाइफ दी डियथ्ट हो गई है वाईफ दो कैंशर हो गया स्टे उनने डेफ हुगी उस गदॉप जबान से गे दो बच्चे भी से लेकिन उननने दोबारा शादी नहीं किती क्योंकि उस समय कि है उस समय से कि कि अगर दूबार समर्पित करते हैं जी ए बहुत एक खुबसूरत गल सानों तेत्वानों सारे नों ए सुननों मिली है कि परवार सिर्फ दो बंदिया तक के सीमत हो की रहजवे ओ नहीं होंदा परवार तो आड़ा जे तो आड़िती हैं पुत्तर ने माँबाप ने पैंड़ पाई ने सिर्फ उठे तक कि यासी सीमत कर लेए ताँ इस सोढी निज्जी हो सक दिया परवार साड़ा पूरा पिंड हो सकद है पूरा श्यार हो सकत है पूरा देश हो सकत है आओ पिंडा महलेयां शैरां कस्वेयां दा बिच्छों उठगे आप एक क्लासीव क्वेशन नूं च्छाड़के समुचे राष्टर दी गाल कर दे हुए कौमी एकता दी गाल करिए ते आज जसी कौमी एकता दी गाल सरदारवल पाई पटेल नू लेके कर रहे हैं जिते उना दे ऐसी मुडले जीवन तो बहुत कुछी सिख दे हैं उते फिर जो स्यासत विच वी ओ अपने देशनों अजाद कराऊन दी वासते जोड़ी ओ अजादी संगरा में उस दी कालना वारे भी जरूर जानना चाहांगे क्योंकि अजादी कुलाटिया दे नाल मुड़े ना मुड़ा जोड़के चलना ते बहुत कुछ देश दी अजादी दे लई रासिद पद्रे कर्मे ओभी उना दे हिस्से आया है देखो ओना दा जनम ते एक छुटी जगाते होया सी नदियाद दे विच लेकिन उन्हाने सारे देश नोही एक अपना कर्मक्षेतर बनाया जी इंगलेंड तो वापिस आन्दे बाद उन्हाने जड़ी कनून दी लौ दी लीगल प्रैक्टिस जड़ी है बरिस्टर बन के आ लेकिन उन्हान दा केरियर जड़ा है जिसनू राइनितिक क्षेतर दे विच केरियर कह सकती है यह उन्हाने सारां दे विच शुरू होया जदो ओ पहली बार मिल्सिपल काउंसल दे विच मेंबर बने चुने गए और कुछ साल दे बाद ओ दे ओ चेर्मैन बन गए फिर और में दे तो औरते उन्हाने बहुत कुछ कीता लेकिन एक साल दे बाद ही उन्ही सो ठारां दे विच खेड़ा जिस डिस्टिक्ट नूँ बिलॉंग कर दे सेगे जी उत्थे उन्हाने सत्याग रहा है लांच कीता वैसे एक साल पहले ही उन्ही सो ठारां दे विच ही एक उन्ह ने अपने लेक्चर देवे चेक्या सिखा कि महात्मा गंदी दी जड़ी सवराज दी गल है यह बहुत जरूरी है सानू सेल्फ गौर्रमेंट चाही दी है और आम तो और ते क्या जन्दा कि एदा क्रेडिट कुछ होर लोकानू जन्दा है जिनाचे बाल गंगधर तिलक भी है महारशी स्वामी देहनंद भी है लेकिन एफेक्ट है कि राजनितिक तो और ते पहली वरी एक बहुत लंबा चौड़ा पाशन होना ने बोर साथ देविच दिता से उनीस सो तारह देविच की गंदी जी जड़ी यह पॉलिसी है इस पॉलिसी नू सिरे चड़ांदे ली सान महात्मा गंदी ने चंपारंदे विच लड़ाई शुरू किती दी सी महात्मा गंदी उनीस सो पंदरह देविच आये है वापस इंगलेंड तो और उदेबाद तिन मुख सत्यागर है उन्हें लांच किते एक चंपारंदे विच सी दूसरा खेड़ा देविच से गाँ किता गया सरकार ने अपनी रिपरेशन दी पॉलिसी जड़ी है दबाउन दी पॉलिसी अपनाई लेकिन ओधा असर कोई बहता ओस अंदोलन ते नहीं होया बहुत बड़ा अंदोलन जिड़ा की सरदार वला भाई पटेल ने की ता और जिड़ा सरदार लफज होना देना कोई ती परसेंट दो क्रीब टेक्स जड़े सिगे ओ लेने पहे सिगे और उस सारे इना नों वापस करने पहे जो दो बाड़दोली दा सत्याग्रा होया जी एक सत्याग्रा है उनी सो ठारा दे विच खेडा दा होया और एक फिर उनी सो ठाई दे विच बाड़दोली दा सत सत्याग रहा है उस सत्याग रहा दे वेचे सरकार नू तुसी है समझ सक देऊं की कंपेल करके ओड़ा लैंड रिविन्यू दा है उसनू कटा के पच्चीती परसेंट तो कुछ छे पॉइंट सम्थिंग दे उते लैंदा जी सो सरदार वलब भाई पटेल दा करियर दी अंदोलन है जिड़ा उनी सो तीदा है यहां भारत छोड़ो अंदोलन है उनी सो बताली दा है इना सारे यह दे वेचे उनने वद चाड़के हिसा लिता और महात्मा गांदी दे बहुत ट्रस्ट वर्दी जेना ते विश्वास किता जा सकता है ओ शिश्य से गे बेशक बहु कि यह समझ दे सी कुछ चीज़ा है नहीं है प्राक्टिकल नहीं है जी जी एक दस्तंदी चीज़ बड़ी जरूरी है जी कि जदों महात्मा गांदी ने नान कोपरेशन बूव्मेंट असाय योग अंदोलन शुरू किता और तान सारे नों पता है सुनन वाले नों कि असाय अंदोलन जलियां वाला बाग मैसेकर दे बाग और सरकार दी जड़ी रिप्रेशन दी पॉलिसी है और मॉन्टेग चैंसपोर्ड रिफॉर्म्स जड़े सी आए उनिस सो उन्नी दे विच जदे मताबक एक दोरी शासन पर नाली डैर की शुरू किती गई सी उस दे बाद महा पठेल जी जड़े की इंगलेंड तो आये सेगे अंग्रेजी वेश्बूशा चलेंदे सेगे अंग्रेजी त्रीके देनल खांदे पींदे जिन दे सेगे उन्हाने उन्नी सो वी दे बाद फेरे सारा तुसी कह सकते हूं कि अपना खादी दी वेश्बूशा नो इन्हाने त तक दा सफर बकालतों बाद फिर समुचे देश्टी वकालत की नहीं होना असी घुलामी दे जन्जीरा नू तोड़ना है फिर अपने देश्टी वकालत नू एकक्ठेया करके अजादी दिया नमया लिहां ते तुरंदा जो सफर हुंदा है। उस्तों बाद फिर उनने दे सुपने दा जो सूरज है ओवी चड़दा है क्योंकि अजादी दे प्रती जो कालनावा कारियां होंदियाने उद्धा जेकर असी देखिये ते साड़े इस देशने अंदर कोई कहने देने की कोई अपना कैशर बनना सोच दा है कोई परदान बनन सोच दा है पर नतमस्तक का सुरदार बल्लप पाई पटेल होना दी इस जिंदगी दे लई कि उनने अपने देशने प्रती अपने देशनों प्रवार समझ के अग्ये वदे ता फिर जदों देश अजाद हुन दा है अजाद फिजा देविच असी साल नया साड़ा तरंगा लहराँ दा है कौमी फिजामा देविच साड़ा जन गन मन गूंज़दा ता उस विले उननों वे एक वड़ी जिम्मेवारी वी दिती जानती है फिर उननने एक सियासी सफर भी शुरू हुन दा है सियासत दा एक नमा अध्याय शुरू हुन दा है उदे बारे की क्यों उनने गुजरात सबादी मेंबर्शिप एकसेप्ट कीती हुम उदे चेर्मेन बने फिर उनने खेड़ा दा सत्यागरा है जिड़ा के मैं पहले दस चुका जी उनिसो ठारा दे वेच और फिर उस तो बाद बारदोली दा सत्यागरा है जिड़ा ठाई दे वेच फिर कीता गय है जिड़ों सभी ने अवग्या अंदोलन महात्मागंदी ने लांच कीता इननों साल्ट सत्यागरा केंदे है डंडी महार्च जड़ा है उदों उनना दी बहुत ज़्यादा कांट्रिबूशन सेगी हुम और जदों गंदी जी एरेस्ट हुए है उस तो पहले तुसी यह सम आगया है जी और बत्ती तक तुसी है किय सबूऑ जोदों महात्मागंदी वी जेल्च सेगे की महात्मागंदी ने जेल्च उनने पा देता सेगा गंदी एरेफ़क्त पहले तुसी εδώ समझ सक दे की उन्हान ने एप ङूरी तरह तह admire सी फैसला कर लिता सेगा की लोगता antigo benchmark कर है गया है इननों किस तरीके देना एकठा करना है और जदो उस विले कांग्रेस दी है पॉलिसी की एलेक्शन नहीं लड़नी है लेकिन जदो अंग्रेज़ा ने उनीसो पैंती दे एक्ट बनाया उदे मताबक उनने प्रिविंशल अटॉनमी और फेडरेशन दो जड़े मुख होना दे सेगे इना दी शुरुवात किती ते कांग्रेस ने फिर उनीसो सेंती दे विच एलेक्शन लड़ी गया है उदो पड़ेज़ा नहरू और सदारवलब भाई पटेल दा बहुत एहम योगदान सेगा और उस वेले अठ प्रांतां दे विच कांग्रेस दी सरकार बनी सेगे लेकिन उनीसो नन्ताली दे विच जड़ों दूसरा विशवयूद शुरू हया ते दूसरे विचवयूद दे विच कांग्रेस नो हिंदोस्तानियां नो पुछया ने गया सिदाई पारत नो शामल कर दिता गया इस दे प्रोटेस्ट दे खिलाफ इस दा resolution पास कीता महमद अली जिनहा ने उस तो बाद सर स्टेफ़र्ड क्रिप्स हिंदोस्तान दे वेच आए बताली दे वेच और फिर कैबिनेट मिशन बनेया उनीस सो चाली दे वेच इस सारिया कटनावां जिडियां की अजादी दी लहर वर लेके जारीयां से गियां जो तो बिल हिंदोस्तान लगबग दो हिस्सें दे वेच बंडियादा सी एक ओ राज जिडियरेक्ली अंग्रेजां दोरा शासित परदेश से गे और दूसरे ऐसे राज जो थे इंडियन प्रिंसली स्टेट्स रजवारे जिननों तुसी कह सकते हैं जो से गे रियास्ता और हां और यह रियास्ता हैं यह कोई पंताली च्छाली परसंट एरिया हिंदोस्तान दा कवर कर दिया सी और कोई असी नबे मिलियन दे करीब लोग जड़े है ओ ते रेंदे सी जिनना चिकर ए रियास्ता पूरे एक यूनिफाइड इंडिया दा एक संयुक्त पारत दा हिस्सा ना बनन उ यानि के पारत दी ओ कलपना जड़ी पुराना दी है पारत दी ओ कलपना जड़े साड़े पुराने शास्तर काना ने किती दी है उस ते मताबक जड़ा पारत है जड़ा उपरों उपर तो लेके थले तक जिस तरह उत्रम यत समुदरस दी में गल किती है ओ सिरे निसी चड़ सकदा अगर सरदार पठेल उना दे विच एक की करन ना लेके आंदे हैं डिपलोमेसी नाल स्टेट्समेंटशिप दे नाल जोर दे नाल और पर बड़े शांत मेह तरीके दे नाल कोई पंसो बाट दे करीब तुसी कह सकने हो स्टेट्स सीगी हैं वैसे थे अंग्रेजी रिकार दे विच छे सो स्टेट्स सा जिकर रांदा है जी लेकिन कोई पंसो बाट दे करीब ऐसे ऐसे प्रिंसली स्टेट्स सीगी हैं जित्थे जाके या जिनरनल कम्यूनिकेट करके सरदार पठेल ने वीपी मेनन जड़े कियो दे सेक्रेट्री से गे उना दी मदद देनाल इस सार एक कम जड़ा है इस से रे चड़ाया क्योंकि नवंबर डे विच जदों एक कॉंस्ट्ट्रियंट असेम्बली बनी है जी इंटरिम गॉर्मेंट दे बाद अंतरिम सरकार अंगरिज़ा ने उन सो चाली दे विच बनाती सी जी कैबिनेट मिशन प्लैन दी फेलर दे बाद औ और उस सरकार ने एक फैसला की था कि एक ऐसी मिनिस्ट्री बनाई जाए एक ऐसा डिपार्टमेंट बनाया जाए जिड़ा एक प्रिंसली स्टेट से इनल डील करता है जिड़ा पार्ती अजादी दा एक टुनिस सो संताली दा है उदे विच ए बड़ा क्लियर सेगा कि पारत जिड़ा है एक दो हिस्सें दे विच वंडिया जाएगा एक स्टेट अफ इंडिया डुमीनिन अफ इंडिया एक डुमीनिन अफ पाकिस्तान जी और जीड़ी है देसी रियास्ता में उन्हा कोले पूरा अधिकार है कि यो पामे हिंदुस्तान दे नल जान पामे पाकिस्ता देनल जान या फिर independent अपने आपनों कोशित कर दें यह अपने आपनों independent कोशित करन वाली एक ऐसी शरारत सी गी जिसनों बहुत सारे लोग हवा वी दे रहे सेगे लेकिन सरदार पटेल ने मांट बेटर नो इस मामलेच कन्विंस कीता मांट बेटर ने चेंबर आफ प्रिंसेज दे विच बहुत सारे प्रिंसेज जड़े है उस मीटिंग दे विच आए वड़े वड़े जड़े है और उनानों इस दसन्दी कोशिश कीती वी किस तरीके दिनाल यूनिफाइड इंडिया जड़े है उदे विच ही तोड़ा फ्यूचर है ए जड़ा डिपार्टमेंट बनेया सरदार पटेल दे अंडर ए डिपार्टमेंट उनानों इस करके दिता गया सी कि एक ही करन दा कम सिर्फ सरदार वल्लब भाई पटेल ही कर सकते हैं दूसरा कोई निसी कर सकता और तुसी हरान हो गए कि ये पंसो बाट दे करीव स्टेट्स जड़ी है ये मर्ज कितियां गई है उडिशा दे विच कोई बाई तेई स्टेट सी गया है और हैदराबाद दा राजा है उत्थे लीज दे उत्थे कुछ लेना चांदा सी क्योंकि उत्थे शायद सोने निया खाना है इस तरह दा उन्हाने सुने दा सी जो सदार पटेल नो उत्थे गया थे वो सिद्धे उत्थे उडिसा गये और उन्हाने उत्थे राजया नो किया कि तुसी अपने खूचो निकलो खूदे डड़ू ना बनो एक महा सागर यानि के हिंदोस्तान दा तुसी हिस्सा बनो और ओ राजे इस चीज दिनाल मन गये इस तो बाद नागपुर भी गये ओ बंबैी भी आए ओ एमदाबाद भी गये हो बहुत जगादे होते हो गये और राजया नो किन्विंस कीता लेकिन कुछ स्टेट्स ऐसी हैं सी यह जितना जूना गड़ है जितना हैदराबाद है जिसना कश्मीर है जिनने पार्टी फेड पाकिस्तान देनल चलना है गया। उन जुनागाड़ी कैसी स्टेट है जिदा पाकिस्तान देनल बॉर्डर नी सी लगदा। और हैदराबादी स्टेट जड़ी है। कैंदी सी ऐसी ते इंडिपेंडेंट होना है। लेकिन मिलिटरी एक्शन का पुलिस एक्शन का तिन-चार देना दे विच्छी सारा कुछ सरदार पटेल ने दा सिल्यूशन कर देता। जी और जुनागाड़ी दा नवाब है उते दोड़के पाकिस्तान चला गया। और हैदराबाद देने बाद ने चारक देना दे बाद फे सरेंडर करके ते तुसी समझ सागे दो को हिंदोस्तान दा अधिपत्य जड़ा है उससा विकार कर लिया। किस तरह चड़ना चाहेगा तो राजियां देनाल जड़ा agreement होया सी राफ जाया जी ओ ऐसेगा कि जड़ा communication दा department है, उस साधीकल रहेगा, foreign affairs दा department साधीकल रहेगा, defense जीड़ा है, department साधीकल रहेगा, क्यूंकि पहले इस सारे राजे जीड़े है, ए है गे ते अपने तोर ते independent से गे, लेकिन ए राजे British crown दे प्रती वफादार से गे, British crown दे प्रती, British crown दे दे उते हावी सेगा जी लेकिन हुन जड़ा है यह उन्हों प्रिवी परसिस देते गए और यह क्या गया भी तो अड़े बारे जो भी फैसला किता जाएगा हॉली हॉली हो जाएगा जो तो पूरी तरह समीधान दा भी निर्मान होंदा है जी और बाकी चीज़ां भी जड़ी है हॉँँँ छोटियां मोटियां है गी है और डिसाइड होनी है गी हैं हु तो राजे इस चीज़ दे उते मन गए क्योंकि डिफेंस उन्हा को लग गए ही निसी अग्या भी डिफेंस होना दी जडी सीओ वर बिटिश सरकार ही सेगे। कमिनिकेशन नोना को अगए भी बहुता नहीं सेगा, ओभी बिटिश सरकार दे कोल सेगा, फॉर्न अफेर्स भी उन्हों को बहुते नहीं सेगे, ओभी बिटिश सरकार को सेगे, तो इस करके इन आप कुछ पॉइंट्स दे होते, क्यों हर राजे दिया अपनी है तो इस जिन्हों है है और में उन्हों की विचार है और फिर और राजा कहन दे या डर गया और उसने अपने आप नों, इंडिया दे विच शामल होना सभी कार करना जी नहीं यह स्टेट्स है इना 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 रिपर्सेंटेटिव दे थू और एक बड़ी कूट नीती नो वर्त दे हुए जी और किते किते वड़ा दिल दिखान दे हुए यह जिनिया प्रिंसली स्टेट्स है गिया है जिन उनल फिर पूरे हिंदोस्तान दी कल्पना दे हुते पानी फिर जान दे। जेकर सारी चीजान देख दे हैं एकता जड़ी है उस सारी आजवी तो अनल लगदाए कि आजवी उसे रूप देवीच सान ज़रूरत है साभे जड़े आम असी निजी मसले नू लेके ज्यादा उतिशाहित हो जाने यां जो दो कौमी मसले देगाला हुदी आए उसी पैर पे आज दे समय दे विच आज दे संदर्व दे विच तुसी किन्नी की जरूरत समदे में? इदी उन्नी जरूरत है जिन्नी के पहले सी क्योंकि अनेक्ता दे विच एक्ता और मैक्रो दे विच मैक्रो और मैक्रो च मैक्रो ए बहुत जरूरी है देश दी उनती दे लिए वे शक आर मुलकां दे नाल खड़े होना है ते ये तो अड़े अपने देश दे विच अराजकता है अवे वस्ता है लड़ाई चगड़े है आपस कोई समझाता नहीं हो रहा ते मैं समझदा कि इस सड़ा इड़ा इमेज है ये भी बाहर बहुत मड़ा जाएगा और साड़ी कि ताकत जड़ी है ओवी सड़ी कटेगी क्योंकि सेंटरल कवर्मेंट हिंदोस्तान दा पूरा इतहा से शो कर दा है कि जदों जदों केंद्रिय सत्ता कमजोर होई है उससे विले दुश्मन हावी होई है उससे विले अक्रमन होई है उससे विले सारी हैं प्राब्लम्स कठी हो आड़ हैं अगर सारा देश एक तरीके देनल, एक तरीके न सोचना दी ज़रूरत नहीं है, देश कोई यह नहीं है, कोई military dress इकोतरानदी dress पाओ, इकोतरानदी कल्चर adopt करो, इकोतरानदी festival तुसी मनाओ, इककोतरानदी गल नहीं है, लेकिन एखनेकता चेकता है हर कल्चर नो एप्रिशेट करना हर निशनेलिटी नो एप्रिशेट करना मनू याद आ रहे है कि जो दो मैं बाहर पढ़दा से गाते मेरे एक प्रफेसर से गे जी ओना दी किताब से की अनिल सील ओना दी किताब सी हो केंदे की हिंदुस्तान जड़ा है एक कॉंजरी of states है, जम कट है states था, और जिनना दी जड़ी टू नेशन थेहरी सी की, जड़ी बात देविच पूरी तरह फेल होई, की यह अलग-लग दो राश्ट्र है गया, ओ केंदा, इंडिया वाज नॉट टू नेशन, इंडिया इस नो नेशन अट आल, इक ऐसी नेशन है, एक ऐसा राश्ट्र है, जिड़ा स्ट्रगल कर रहे हैं कि मैं राश्त्र बन जाऊँ, है नहीं है, एक दो नेशन दी गल नहीं है, जिस तरह मुहमद लिजिननाँ ने कहा सी, क्योंकि अगर असी इस सारे त्रीके दिनाल संपरदाय दे मताबक, जती दे मताबक, रंग दे मताबक, अमीर ग्रीब दे मताबक, अलग लग परदेश दे मताबक, हाँ उस ते फकर करना बहुत जरूरी है, अपने प्यों नो अपना प्यों ही कहना चाहिए है, लेकिन दूसरे दे प्योदा भी सतकार करना और उदे प्रती उन्नी श्रद्दा रखनी ओ बेशक कोई त्योहार हुए बेशक कोई फलसफा हुए और बेशक कोई होर मैटर हुए सारे यहां दे वीच एक यूनिटी दी फिलिंग एक थ्रेड एक तागा जिड़ा है ओ पुरोन दा काम जिस तर की फिसी प्रस tendancy हैं बाध ज़्यादा डिवाइसे वीच दूसरे शनूं बॉत बूरा पला काहां दी और टूआइड करने यहां जैड़ यहें टींडन्टन्डन्डन्सी खियां इस तंडन्सी बमात यहां ठीक नहीं है मुल्क दिशेद दे ले जे मुल्क दिशेद ताई बन सक दी है अगर सारे लोग इकठे रहं बिलकुल जी सारे लोग जेकरrage इकठे रहेंगे फेश्टिवल कोई भी होई त्युहार कोई भी होई किसे भी तरह दा होई क्योंकि साड़ी खूपसूर्टी ही है किसे बगीचे देए तुसी चले जामो उते जेकर तो हनो सिर्फ गुलाब दे फुल दखाई देन तामी मन उकता जानदा है जेकर गेंदे दे फुल दखाई देन तामी मन उकता जानदा है जेकर उस बगीचे दे अंदर तरह तरह दे फुल पतियां वाड़े बूटे होनगे चंगा लगदा है सारे दा सारे ओ बगीचा सोना लगदा है इसे तरह ही साटा ए मुल्क भी एक खूबसूर्त बगीचा इस ते अंदर भी वखो वखरे लोक रिंदेने वखो वखरे तरमा मजबादे लोक आपस दे बिच मिल वर्त के रिंदेने एही तक कौमी एक्तादी के खुब सूर्ती है जिकर ए साड़े अंदर आजवे कि असी सारे एक्यां हर एक फुलदी अपो अपनी खुश्बू हुंदी है ओँ खुश्बू भी माननी चाहिए दिया पर नाल दी नाल असी जड़े साड़े अंदरूनी कंडे ने वो कंडे वीचार ने ते जे करो साड़े कंडे चड़ गया जी फिरतां फिर क्याई बातां फिर सच्मुच असी उस कौमी एक तादे रात ही तुर पह ते जेडी हुन असी गल करन लग गया कि उनानू लोवपुरिश क्या जान्दा से असी निक्या हुन दे तो किताब बादे वीचे पढ़ दे आया साड़े अध्यापक सहभान सानू दास दे आये लोवपुरिश केंदे सी उना समय दे दुरान ते आज दे जड़े बच्चे साथ आई प्रोग्राम देख रहे हुन गे लोवपुरिश उनानू क्यों क्या जान्दा सी उदे बार भी थोड़ा चानना पा रही है लोवपुरिश इस करके सी कि ओ फर्म विल सी उना दी जड़े किसे भी एक सत्विक या वदिया नेता दे विच हो सकते वदिया नेता ओ हुय हुंदा है जड़ा अपने बारे नई कट सोच दे और जड़ा पूरे समाज बारे देश बारे सोच दे puisque उसदा बलिदान भी कर देंदार है किश्मीर दी समस्या साड़े सामने अज जड़ी है यह उस्वेले भी सॉल्व हो सक दी है इस बरे इत्यास करां जो मत पेद राई नितिग्यां दे विच मत पेद हो सकता है लेकिन क्योंकि यह समस्या है उस्वेले दे प्रदानमंत्री जी दे उना दे स्पूर्सी टूबी ओ मैटर इंटरनेशनल ह गया सी यूएनो दे विच चला गया सी जो दो पाकिस्तान ने जीड़े कबाईली लोग सी उना दे को लों आटेक करवा के कुछ एरिया नो कबजा कर लिया तो दुबारा इत्थे दी फौज ने उत्थे जाके बहुत सारा उक एरिया जड़ा है दुबारा अपने कबजे च और उद्धरों यूएनों ने फिसी स्वार कर देता सो कुछ हिसा जड़ा है यह साड़े गौंडी देश चला गया कुछ एत्थे रह गया है वो लोग पुरशेस करके से कि उनने जूना कर दा मसला जड़ा सॉल्व कीता है या फिर उनने एक खेडा दे विच जो कुछ कीता या फिर जो उनने कुछ हैदराबाद दे विच कीता इस सारियां चीजां उनना दी जिन्दगी दे विच जिनियां भी कटनावा हुई हैं ओ ना अपने कदमा तो हिले ना डिगे ना लालच मो दे विच आये है और ना ही ओ किसे दे ऐसे सेजेशन ते जिड़े की जिड़े क कोई कमजोरी नजर आए गीता जिसना कलेवियम मासम गमे पारत जील्ड नाट टू अन मैनलीनेस ओ अरजन अन मैनलीनेस तुसी कह सकते हूं जिदे जि मैनलीनेस दी कमी है ओ मैनलीनेस दी कमी दे शिकार कदी नी हुए और दूसरी गले है कि जो तो एक गोग दा वीशू है उनीसो काट दे विच हिंदुस्तान दा हिस्सा बने है बिलकुल और उस्वेले भी सरदार वलब भाई पटेल ने एक मीटिंग दे विच ए अवाज उठाई सी कि चार कंटे देओ गोवा साड़े कब देच आ जा जाएगा लेकिन जिस तरह दा उस्वेले महाल बने है या जिस इस तरह दे विचार उसले चल दे सिगे ओ प्राब्लम से लिंगर ओन हो दिया गई है लोग पुरुशेस करके सिगे कि कहन दे है कि बचपन दे विच एक वरी होना दे कोई फोड़ा हो गया अच्छा ओ फोड़ा आम तो और ते उनना दे विच जिड़े नई लोक हैगे है उस दे विच कटिंग लगान दे सिगे उननने उस तरह या नश्टर जो भी तुझी कह सकते हूं उस नूँ पगड़के और चीरा जिड़ा है खुद ही लगाना चुरू करता ओ जिड़ा नाई सी ओवी कबरा आ गया इस चीज तो कि ये बंदे दे विच एनना दम है कि एनन डर व्यक्ति एक सत्यवान व्यक्ति एक निश्टावान व्यक्ति एक संसीर व्यक्ति जिननने पूरा जीवन जड़ा है ओँ अजादी दी लड़ाई देवे बर्पित कीता और अजादी दे बाद भी उनने पूरी कोशिश कीती बेशक को पाकिस्तान तो जिड़े प्लेग है, बेशक कोई दुर्भिक्षा अकाल है, यह होर कोई भी समाजिक समस्या है, उन्हाने बड़ी निश्ठा देनल, बड़ी संसेरिटी देनल, उन्हा सारीया समस्यावानू सुल जान दी कोशिश की ती, जिन्हानू आम तो अरते लोग कुर्सी दे बैठे हुई भी इ हुँ, उन्हानू बड़ी प्राना गर समढ़ दे शी, महाद्म है क्गाण दी कोई कुछ रादे सेगे, उन्हादा रिगार्ड कर दे हुए वी जित्वे कोई डिफरेंस ह हुँ दस पासे चले गए, यहां को होर फाइदा उठान दी कोशिश किती, यहां को ऐसा प्रेशर ट्रेक्टिक यूज किता, क्योंकि ओ प्राइबेरली बेसिकली एक बहुत अच्छे इंसान से गए, और तार्मिक तो और दिख्या जाये ते ओ वल्लब संपर्दाय जड़ा है, उदनल, जुड़े सेगे, वैशनव सेगे, वल्लब संपर्दाय दनल जुड़े सेगे, और उस सात्विक उनना दा पोजन होंदा सेगा, सात्विक उनना दे कम होंदे सेगे, और जड़ी गाल ठीक है, उठीक है, सचाई दे रस्ते दे चल दे सी, और उस रस्ते तो उनना कोई एदर दर हिला ने सी सकता जी इस से करके उनानों लोग पुरुष किया जान दा है और क्योंकि उना चे क्छे नेता दी कौलिटी सी गुंद से गे इस करके सरदार दे नाम दे नालवी उनानों सुशोबित कीता जान दा है बिलकुल जी चंगी लीडरी दे गुण होन चंगा एक आग आदि आज जी गर् tại इस दियार कर रहे है इस्ञैनों मनाओद्या होयां वक्षवक्रे शरकारी अर्द सरकारी निजी दक्रान दे बेच्टा अधारियां दे बेच्ट जत्वे कस्मा का इहां जानिया ने इस दिन नूं मनाद्या होयां कि मैं दिश्टी एक ताते अखंटा दे लई आज दे दिन ए प्रण करदां कि ता उमर लगामागा और इस देश दी एकता ते अखंडता दे लई असी अपना आपा भी कुरबान करंतों पिछे नहीं हटांगे क्योंकि इस एकता दे विच्छी साड़ा देश है तो जिकर देश जिऊंदा रहेगा ता असी भी जि जो सड़ी पीडी है नौजबान पीडी जिना दे उपर सड़ी देश दा पविक ट क्या हुआ है जित्थे असी कौमी एकता दी गल कर रहे हैं उत्ये दिकी दिकी गल दे उपर उगर हो जांदे ने ओ गुस्थे दे विच्छा जांदे ने पढ़ काहड दे विच्छा जां नहीं उना दे वास्ते कौमी एक तादा मतलब समझोना आज जिदे समय दे विच की समधियों पुखा है जासी समझा नहीं सके मैंनों लग दा कि पूरा सड़ा अजादी दा जिड़ा इतिहास है जिदे च लखा लोका ने अपना योगदन दिता जी कही आदा नहीं है उना सारे आँब बारे आजदी पीडी नूँ एजूकेट करन दी जरूरत है क्योंकि सनुए अजादी एमे नहीं मिली थाडी चराक के मुलक है उते हर तरह दे लोक होंगे जी उधेच मॉडरेट भी होंगे उधेच एक्स्ट्रीमिस्ट भी होंगे उधेच उगरवादी भी होंगे लेकिन अगर उस सारे आंदा उधेश देश दा निर्मान करना है और देश नू अग्गे ले जाना है अगर उधेच कोई करना आना चाहिदा है और मेंटेनेंस अशी ता ही कर सकते हैं अगर उसी इकठे होई है यूनाइटेड वी स्टैंड डिवाइड़ वी फॉल मैंनों याद आ रहे है कि अंग्रेजा ने टाइम देविच जड़ी परशासनिक सेवा सी उन्हों इंडियन सिवल सर्विस क्या ज काबल साबत नहीं हुए हूर इस तरह ने यह बहुत ज्यातिया है होनिया सी और अंग्रेज़ा ने टाइम देविच जिनने भी ओर्डर वगारा पास हुंदे सी यह आईसीएस कर दी सी इंडियन इस सर्विस जड़ी सिवल सर्विस है सरदार पटेल नू सेंट पेटरन आफ इडिंस्टिटिव सर्विस क्या जन्दा है क्योंकि उन्हा ने आई सी इस नू आई aes देविच परिवर्थित कीता इंडियन आडिज्टिव सर्विस जी और इन्हानों बहें दस है गया कि मेंशादेव कोई कलॉन्यलिज्म नहीं है बिलकुल सी नाος दानी अप्रोच है य क्योंकि ICS दे मेंबर्स नहीं जड़े अजादी दे बंदे हागिया है इन्हानु जेल लांच पाया इन्हानु फांसी दे चड़ाया इन्हानु बोलिया हमारी है गाल है कि एस विशेदे उपर गालबात असी ताहां उमर करिये बच्यानों रोज असी दसिये ताहीं जाके साड़े विचे कौमी एकता दी पावना जड़ी आ है जागनी है वेला जड़ाया ओहुन मुकदा जान दा है अज जसी कौमी एकता दे वस्ते मौके ते बहुत सरे ग लबाता कीतियां तुसी आपना बेशकीमती समासानों देता है साड़े दशक साड़े नल जुड़े रहे तोड़ा बहुत बहुत तानवा जी शुक्रिया जी